Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, uttarakhand में जो भी भर्तियां होती हैं उन पर कोई ना कोई जो नया मामला है धांधली का, वो सामने आ ही जाता है। इसी प्रकार से एक और भर्ती जो है हुई थी और अब उसमें भी कुछ गड़बड़ी होने के कारण दोबारा से ये परीक्षा होगी दोस्तों, जबकि उसका एग्ज़ाम भी हो चुका था। अभी क्या मामला है ये पूरा आइए देखते हैं। एलटी के 246 पदों पर नए सिरे से होगी भर्ती, ये जो है हाईकोर्ट का आदेश यहाँ पर आया है दोस्तों। हाईकोर्ट ने सहायक अध्यापक एलटी कला वर्ग की 246 पदों पर भर्ती प्रक्रिया को नए सिरे से शुरू कराने के आदेश दिए हैं। मुख्य न्यायाधीश विपिन सांघी व न्यायमूर्ति रविंद्र मैठानी की खंडपीठ ने सरकार की 2021 में बनी नियमावली को रद्द कर दिया है, जिसमें सरकार ने इन पदों की भर्ती के लिए बीएड की अनिवार्यता को विज्ञप्ति जारी होने के बाद खत्म कर दिया था। विशेष अपील पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने माना कि सरकार एनसीटीई के प्रावधानों के विपरीत नियम नहीं बना सकती है। कोर्ट के निर्णय के बाद अब बीएड कर चुके अभ्यर्थी ही कला वर्ग की सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में शामिल होंगे। याचिकाकर्ता पुष्पा और अन्य ने कहा कि 2020 में एलटी कला वर्ग पद के लिए सरकार ने जो विज्ञापन जारी किया था उसमें बीएड को अनिवार्य रखा था, पर विज्ञप्ति जारी होने के बाद सरकार ने 20 फरवरी 2021 को बीएड की अनिवार्यता खत्म कर दी। याचिकाकर्ताओं ने कहा कि राज्य सरकार के 2021 के नियम एनसीटीई के प्रावधानों के विपरीत हैं। न्यायालय ने इन तर्कों को स्वीकार करते हुए सरकार की नियमावली को रद्द कर दिया है। हाईकोर्ट ने राज्य सरकार की 2021 में बनी नियमावली को रद्द किया। कला वर्ग एलटी के लिए बीएड कर चुके अभ्यर्थी कर पाएंगे आवेदन। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, जो सरकार ने नियम जो है बनाया था विज्ञप्ति जारी होने के बाद उसको हाई कोर्ट ने जो है यहाँ पर रद्द कर दिया है। तो इस प्रकार से जो भी चीज़ें हैं दोस्तों उन सभी से बस जो युवा हैं उनका समय बर्बाद हो रहा है। इस पर जो है सरकार को भी विचार कर लेना चाहिए कि जो भी नियम बने वो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बनाए जाएँ। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस बारे में कमेंट अवश्य कीजिएगा। जल्द मिलते हैं आपसे एक नई सूचना के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।